हेलो बच्चों, डेविसन और जर्मर आपको पढ़ना नहीं, डिफ्रैक्शन मेथड भी आपको पढ़ना नहीं, ठीक है भाई। उसके बाद अपने बात करते हैं डी ब्रोगले का, और डी ब्रोगले बोलते हैं, लिखने में अपन डी ब्रोगली लिखते हैं, नो प्रॉब्लम। अब अपन बात करते हैं डी ब्रोगले ने इलेक्ट्रॉन के बारे में और क्या एक्सप्लेन किया। तो इलेक्ट्रॉन के बारे में उसने कहा कि electron has a wave if, अगर इलेक्ट्रॉन वेव है, अगर इलेक्ट्रॉन क्या है, वेव, इसका मतलब वो क्या होगा, तो अपन बोलेंगे इट हैज़ लेमड़ा, उसके पास लेमड़ा भी होनी चाहिए, ठीक है। फिर अपन ने बात करी कि if electron has a particle, अगर इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है तो उस कंडीशन में उसके पास क्या होना चाहिए, तो उस इलेक्ट्रॉन का मास भी होना चाहिए और उस इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी भी होनी चाहिए, ठीक है भाई। मास भी अपन ने पढ़ा है, वेलोसिटी भी अपन ने पढ़ी, लेमड़ा भी अपन ने आइडेंटिफाई सब किया। इसका मतलब इसकी नेचर वेव नेचर भी है और पार्टिकल नेचर भी है। तो भैया इसकी वेव नेचर और पार्टिकल नेचर में क्या और रिलेशन होगा, तो उसके लिए एक रिलेशन दिया उसने, lambda is equal to H upon M V, ठीक है भाई। और उन्होंने क्या कहा था कि केवल इलेक्ट्रॉन ही नहीं, जितने भी ऑल मूविंग पार्टिकल हैं, जितने भी पार्टिकल जो हैं वो मूव कर देंगे, मूव करते हैं, तो all moving particle have dual nature. तो जब ये बात हुई तो लोगों ने पूछा कि भैया एक तो बॉल अगर अपन बात करें तो बॉल को मैं जब फेंकूंगा अपने हाथ से तो उसके पास मास भी है, वेलोसिटी भी है, तो भैया वो मूविंग पार्टिकल होते हुए भी लेमड़ा क्यों नहीं शो करता है? तो कोई भी बॉल, जैसे क्रिकेट की बॉल अपन ने ले ली, तो क्रिकेट बॉल के बारे में, और एक अपन ने अगर इलेक्ट्रॉन लिया या कोई भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल लिया तो उसकी और अपने को क्या दिखती है, इसकी तो अपने को वेव नज़र आती है, ये तो ठीक है कि भाई इसका तो मोशन है वो वेव की तरह होगा, लेकिन एक बॉल जो होती है उसका जो मूवमेंट होती है वो हमारे को और उसकी लेमड़ा यानी कि उसकी वेवलेंथ हमारे को क्यों नहीं नज़र आती, तो उसके पीछे रीज़न है। और वो रीज़न क्या है, तो किसी भी बॉल है, कोई भी बॉल अगर आपने ले रखी है तो उसका कोई ना कोई मास होगा और कम से कम सौ ग्राम की तो वो होगी होगी, छोटी से छोटी भी अगर अपन बॉल लें। आपने उसको स्पीड से फेंका तो अपने हाथ से स्पीड फेंकोगे तो ट्वेंटी मीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंकोगे, या ज़्यादा भी फेंक लोगे या उससे कम भी फेंक लोगे, एक अपन आइडिया ले रहे हैं। तो भैया लेमड़ा इज इक्वल टू क्या है, यानी कि अपने को उसकी वेवलेंथ ही तो फाइंड आउट करनी है। तो लेमड़ा का फॉर्मूला क्या है, H upon M V. Values रखो, वैल्यूज़ रखेंगे तो एच की value six point two six into ten raise to power minus thirty four upon hundred into twenty, hundred gram है, किलोग्राम में चेंज करेंगे तो क्या करना पड़ेगा हमारे को, multiplied by ten raise to power minus three और फिर ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड।
याद रखिएगा बात। अब इसको सोल्व करो, तो सोल्व करोगे तो आपके जो लेमड़ा फाइंड आउट होगी वो very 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 small और फाइंड आउट होगी। इसका मतलब ये है, तो क्रिकेट की बॉल की जो हमारे को और वे लेमड़ा मिली वो कैसे मिली, तो very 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 small मिली। आप इसको सोल्व करना और इतनी स्मॉल मिले कि वी कैन नॉट डिटरमाइन, उसको क्या करनी कर सकते हैं अपन, उसको डिटरमाइन नहीं कर सकते। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे मास बढ़ता जाएगा और उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी और उस कंडीशन में लेमड़ा की वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा छोटी हो जाएगी, उसको हम डिटरमाइन भी नहीं कर सकते। जब अपन इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं तो अपन क्या बात करते हैं, उसका मास कितना लेते हैं, तो nine point one into ten raise to power minus thirty one K G, यानी कि मास ही बहुत छोटा हो गया पहले तो। फिर उसकी वेलोसिटी की बात करते हैं तो वेलोसिटी होती है टू पॉइंट और one eight into ten raise to power eight metre per second, यानी कि इसकी वेलोसिटी और बढ़ गई है ना। और आप इसका लेमड़ा फाइंड आउट करेंगे तो ये अप्रोक्स जो वैल्यू निकल के आएगी वो थ्री पॉइंट टू और एंगस्ट्रॉम निकल के आएगी, यानी कि इसको अपन क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई डिटरमाइन कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जितना छोटा पार्टिकल होता जाएगा उसकी वेव नेचर उतनी ही ज़्यादा शो होने लग जाएगी। तो क्या कह सकते हैं, every microscopic movement, every microscopic particle which have movement, या अपन कहें वो मूविंग कर रहा है, इज़ ए वेव. वो क्या नेचर शो करेगा, तो वो वेव नेचर शो करेगा। ठीक है भाई, तो क्या कह सकते हैं अपन, every microscopic moving particle is a wave whose wavelength is given by, और अपन इस फॉर्मूले से क्या कर सकते हैं, उसकी वेवलेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, इसके ऊपर बेस्ड एक छोटा सा न्यूमेरिकल है, और भी है आपकी बुक्स में, देखना, सर्च करना, छोटा सा न्यूमेरिकल है वो सॉल्व करना। An electron has kinetic energy, किसी इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी फाइंड आउट करनी है, दे रखी है आपको के, तो आपको फाइंड आउट क्या करनी है, उसकी वेवलेंथ फाइंड आउट करनी है। सिंपल सा फॉर्मूला है, उन फॉर्मूलेज की वैल्यूज़ को फाइंड आउट करके आप उसकी वेवलेंथ को फाइंड आउट करना। ठीक है, मैं सॉल्यूशन बताता हूँ इसको, यही वीडियो को पॉज करके आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करना। We know that lambda is equal to H by P, ठीक है भाई, और काइनेटिक एनर्जी के टर्म में इसको कन्वर्ट करना है तो काइनेटिक एनर्जी के टर्म में कन्वर्ट करने के लिए P is equal to M V अपन जानते हैं, और kinetic energy is equal to क्या जानते हैं अपन, हाफ और एम वी स्क्वायर, है ना। अब ये एम की वैल्यू फाइंड आउट करके और इसको पलट के और इसको चेंज करोगे तो आपके क्या आएगा, kinetic energy is equal to P square upon two M.
तो P is equal to क्या आ जाएगा, टू एम और काइनेटिक एनर्जी का रूट स्क्वायर है ना, तो रूट आ जाएगा। तो लेमड़ा कैसे आ जाएगा अपने पास, फॉर्मूला है अपने पास एच अपॉन पी, अब पी की वैल्यू रख लो तो H is equal upon two M kinetic energy. तो इस फॉर्मूले से अपन क्या कर सकते हैं, उसकी वेवलेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं। हो सकता है इस के की जगह हमारे को कोई वैल्यू दे दे, तो उस वैल्यू से अभी अपन क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है भाई, सिंपल सा है, मास दे देंगे, प्लांक कांस्टेंट की वैल्यू अपने को पता ही है। ठीक है, इतनी बात डी ब्रोगली की होने के बाद जब एक बार किसी साइंटिस्ट के बारे में और उसका ड्रॉबैक स्टार्ट हो जाते हैं तो बहुत सारे और दूसरे भी साइंटिस्ट क्या होते हैं उसकी और ज़्यादा डिस्कवरी करने के लिए उसको और ज़्यादा ड्रॉबैक्स में ले आते हैं। तो सबसे पहले जो डी ब्रोगली ने बात करी कि कोई भी पार्टिकल्स अगर और मूविंग है और मूविंग अगर कोई पार्टिकल है तो उसकी और वेवलेंथ होगी। इसी को आगे बढ़ाते हुए हाइजेनबर्ग नाम का एक साइंटिस्ट आया और उस हाइजेनबर्ग साहब ने कहा कि भैया ठीक है, आपकी बात मान ली मैंने कि पार्टिकल्स की नेचर वेव नेचर भी हो सकती है, है ना। तो कोई भी मूविंग पार्टिकल है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल है, तो ऑब्वियस सी बात है उसकी और वेव नेचर भी है। तो हम क्या कह सकते हैं हाइजेनबर्ग के अकॉर्डिंग, अगर कोई पार्टिकल वेव नेचर भी शो कर रहा है यानी कि वो माइक्रोस्कोपिक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हमारे को पता चल रहा है कि वो माइक्रोस्कोपिक है। और सेकंड चीज़ ये पता लग रही है कि वो किस में है, तो भैया मोशन के अंदर है। ठीक है, अब हाइजेनबर्ग का नंबर आता है और उसने कह, वो कहता है कि कोई भी माइक्रोस्कोपिक मूविंग पार्टिकल को कभी भी आप साइमल्टेनियसली और एक्यूरेटली, एक्यूरेटली और साइमल्टेनियसली उसकी पोजीशन और उसके मोमेंटम, इन दोनों की कैलकुलेशन को कभी भी आप एक साथ डिटरमाइन या मेज़र नहीं कर सकते हो। अगर आप पोजीशन को डिटरमाइन करने जाओगे तो उसका मोमेंटम बदलेगा और उसका मोमेंटम डिटरमाइन करने जाओगे तो उसकी पोजीशन बदलेगी, यानी कि इन दोनों को एक साथ साइमल्टेनियसली एक साथ फाइंड आउट नहीं कर सकते, साइमल्टेनियसली और एक्यूरेटली। याद आ जाएगी बात। तो साइमल्टेनियसली और एक्यूरेटली कभी भी पोजीशन और किसी भी माइक्रोस्कोपिक पार्ट की पार्टिकल की मोमेंट मोमेंटम दोनों को एक साथ फाइंड आउट नहीं कर सकते। ठीक है भाई, तो इसके लैंग्वेज की फॉर्म में क्या हो गया हो जाएगा ये, तो कहते हैं कि the exact and simultaneously determination of position and momentum of a moving microscopic particle is impossible. कभी भी किसी की एग्जैक्ट पोजीशन और मोमेंटम को अपन और फाइंड आउट एक साथ नहीं कर सकते। ठीक है भाई। एक बार हाइजेनबर्ग और अपनी कार लेके कहीं जा रहे थे तेज़ स्पीड के साथ में, तो बीच रास्ते के ऊपर और पकड़ लिया ट्रैफिक पुलिस वालों ने, और ट्रैफिक पुलिस वालों ने पकड़ा और उसको कहता है, बताया कि आपको पता है हाइजेनबर्ग साहब कि आप कितनी स्पीड से भाग रहे थे? तो उसने कहा कि भैया मेरे को अगर मेरी स्पीड का पता लग जाएगा तो मेरे को ये पता नहीं लगेगा कि मैं कहाँ पर चल रहा हूँ, है ना। तो ये एक जोक है, खाली हाइजेनबर्ग के ऊपर था ये। अगर किसी की मोमेंटम और मेज़र करी और उसमें से जो एरर निकल के आया, उस एरर की वैल्यू अगर हमारी डेल्टा पी है, ठीक है भाई, आपने पोजीशन भी फाइंड आउट कर ली और पोजीशन भी फाइंड आउट करके और उसमें जो एरर आया उस एरर की वैल्यू बताई डेल्टा एक्स। ठीक है भाई। तो हाइजेनबर्ग साहब कहते हैं कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है, इन दोनों के प्रोडक्ट की वैल्यू या तो ज़्यादा होगी या इक्वल टू होगी किसके, एच अपॉन फोर पाई के, यानी कि इन दोनों के प्रोडक्ट की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती। ठीक है भाई। अगर आपने पोजीशन या मोमेंटम की बात कर लेते हैं, अगर आपने और मोमेंटम की वैल्यू को एग्जैक्ट नाप लिया और उसमें किसी तरह की कोई एरर की और नहीं रखी है, तो उस एरर, अगर आपने पोजीशन में कोई, इसमें मोमेंटम में कोई एरर नहीं रखी, यानी कि delta P is equal to zero, तो मोमेंटम मेजर एरर जो एरर है वो जीरो हो गई। ठीक है, अब ये वैल्यू जीरो हो गई, डेल्टा पी को ले जाओ पहले इधर, तो अपन क्या कह सकते हैं, delta X greater than and equal to H upon four pi और डेल्टा पी। तो डेल्टा पी की वैल्यू तो जीरो है, इसका मतलब ये जीरो, तो ये पूरी वैल्यू जीरो, और एच यानी कि प्लांक कांस्टेंट को अगर जीरो से डिवाइड करेंगे तो अपना डेल्टा एक्स कितना आ जाएगा, तो अपन बोलेंगे delta X is equal to infinite, यानी कि उसकी पोजीशन में इनफाइनाइट तरीके, इनफाइनाइट और क्या है, और उसमें एरर है जिसको आप दूर कर ही नहीं सकते हो। इसी तरीके से अगर अपन चाहें तो डेल्टा एक्स, चलो भाई पोजीशन में एरर को जीरो कर देते हैं, आपने पोजीशन फाइंड आउट कर ली, तो उस कंडीशन में delta P is equal to infinite हो जाएगा। भाई जैसे डेल्टा पी इधर गया तो डेल्टा एक्स जाएगा भी इधर, तो इधर जाते ही डेल्टा पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट, यानी कि उसके मोमेंटम में इतना एरर है, इनफाइनाइट एरर है, जिसको आप और दूर नहीं कर सकते। तो ये Heisenberg principal का और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन था। यहाँ से न्यूमेरिकल्स भी बनते हैं, तो न्यूमेरिकल से देता हूँ मैं एक न्यूमेरिकल सोल्व करना।
न्यूमेरिकल से याद आया, कल का न्यूमेरिकल भी आप लोगों ने किए बहुत सारे, है ना, किए ही नहीं, छोड़ दिए, अच्छी बात है, ठीक है भाई, मत करना, ठीक है। If the error in position, अगर हमारी हमारी पोजीशन के अंदर एरर जो है of an electron is 1.1 angstrom, then find error in measurement of momentum. ठीक है भाई, अब मैं इसका सॉल्यूशन कर देता हूँ, आप लोग इसको यहीं पॉज करके सॉल्यूशन करना और फिर बाद में आंसर देख लेना, ठीक है भाई, क्योंकि आप लोग तो सॉल्व करने वाले हो नहीं, है ना, और इसको वीडियो को पॉज भी करने वाले हो नहीं, तो लगातार देखते रहना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है भाई। तो जैसा आप कर रहे हो समझ ही गए होंगे इशारा। तो delta x is equal to one point one और एंगस्ट्रॉम, और डेल्टा पी की वैल्यू क्या करनी पड़ेगी हमारे को, फाइंड आउट करनी पड़ेगी। तो डेल्टा एक्स की वैल्यू रख लो one point one into ten raise to power minus ten आ जाएगा क्योंकि एंगस्ट्रॉम है। डेल्टा पी, ठीक है, is equal to greater than six point six two six into ten raise to power thirty four, ठीक है। आप सोल्व नहीं कर रहे हो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आप पूछ भी नहीं रहे कि सर हमारी ये प्रॉब्लम आई इसलिए हमने सोल्व नहीं किया या what ever, ठीक है भाई। कितने दिन बाहर वालों के भरोसे रहोगे, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो ये बात हुई हमारी हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, और इसको सोल्व करना है, डेल्टा पी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ये सारी वैल्यू को इधर ले जाओगे, फोर पाई की वैल्यू फाइंड आउट करके और डेल्टा पी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेना, ठीक है भाई। अब अपन बात कर लेते हैं failure of Bohr model. Failure नहीं बोलेंगे, एक्चुअल में उसको बोलते हैं अपन Drawbacks of Bohr model. Failure नहीं बोले क्योंकि बहुत अच्छा मॉडल दिया था बोर साहब ने और इसी के कारण से अपन आगे बढ़े, इसलिए इसको फेलियर नहीं कहेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि ये बहुत रेपुटेड और बोर साहब हैं। इनके अगर कभी अपन देखें तो इनके ग्रुप फोटो हमारे को दिखते हैं तो इसमें हाइजेनबर्ग और ये सब अपने को नज़र आते हैं। इसके मतलब ये इनके ही स्टूडेंट्स थे, हाइजेनबर्ग हो गया, दे ब्रोगली हो गया, ये सब इनके स्टूडेंट थे। तो बोर मॉडल यानी कि बोर साहब को अपन फेलियर नहीं कहें, वो फेल नहीं हुए थे, एक्चुअल में उनके ड्रॉबैक्स थे। और ड्रॉबैक्स भी इसलिए थे क्योंकि उस समय पर ये वेव नेचर वगैरह के बारे में और इतनी ज़्यादा नॉलेज थी नहीं, तो उन्होंने जितना उस समय तक काम किया वो ज़्यादा अच्छा था। तो पहला जो बोर मॉडल की और ड्रॉबैक निकली, तो वो पहली ड्रॉबैक थी कि it is valid only for, अपन ने जब बोर मॉडल पढ़ा था तो उस समय भी अपन ने बात करी थी कि ये वैलिड है केवल वन इलेक्ट्रॉन यानी कि सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के ऊपर, है ना, हाइड्रोजन या हाइड्रोजन लाइक स्पीसीज। तो हाइड्रोजन हो गया, H plus हो गया, एच, एच, हाइड्रोजन हो गया एच, और एच ई प्लस हो गया, लिथियम प्लस टू हो गया। तो इस तरीके से जिनके जिनके पास सिंगल इलेक्ट्रॉन है वो सारी स्पीसीज के ऊपर क्या होता है, ये एप्लीकेबल होता है, उसके बाद में ये एप्लीकेबल नहीं रह सकता। ठीक है भाई। सेकंड अगर अपन बात करें तो इलेक्ट्रॉन को इन्होंने वेव कभी नहीं माना, है ना। तो Bohr consider electron as a moving particle. उसने मूवमेंट तो मानी कि हाँ मूवमेंट तो है, लेकिन उनकी वेव नेचर के बारे में इन्होंने कभी और सोचा भी नहीं और डिस्कस भी नहीं किया। उन्होंने केवल इसको पार्टिकल नेचर तक ही और क्या कर दिया, अपने आप को लिमिट तक रख लिया। ठीक है भाई। और क्या मिस्टेक कर रही तो भैया हाइजेनबर्ग वाली, है ना, पुलिस वालों ने पकड़ लिया, उन्होंने स्पीड भी बता दी और पोजीशन भी बता दी। तो भैया कैसे बता सकते हो, दोनों अनसर्टेनिटी रहते हैं, यानी कि दोनों की एक साथ पोजीशन को मेज़र नहीं कर सकते हो। तो Bohr measured position of electron and momentum, यानी कि उन्होंने मोमेंटम को और पोजीशन को दोनों को एक साथ क्या कर लिया, मेज़र कर लिया। तो ये मिस्टेक हो गई, पुलिस वालों ने पकड़ लिया भाई तुम झूठ बोल रहे हो, है ना, तुम अपनी स्पीड भी बता पा रहे हो, यानी कि मोमेंटम भी बता पा रहे हो और खुद की पोजीशन भी बता पा रहे हो कि तुम कहाँ हो, तो ये दोनों और गलत है। ठीक है। सेकंड फोर्थ ड्रॉबैक्स क्या निकला, तो आप लोगों ने जो स्पेक्ट्रल लाइन बनाई ना, वो Lyman series, Balmer series, Paschen Brackett Pfund series, ये जो स्पेक्ट्रल लाइंस थी उस स्पेक्ट्रल लाइंस में कुछ स्प्लिटिंग थी। और स्प्लिटिंग कब थी, तो spectral lines they show splitting in magnetic field. जब कभी उनके आसपास मैग्नेटिक फील्ड होता था तो उस मैग्नेटिक फील्ड में क्या होते थे, ये स्प्लिट होते थे। मैग्नेटिक फील्ड की जगह में भी स्प्लिटिंग थी और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर भी क्या थी, उनकी स्प्लिटिंग थी। तो मैग्नेटिक फील्ड का जो काम किया था एक जीमान नाम के और साइंटिस्ट ने कहा, तो उसने अपना इफेक्ट दिया, तो उसको बोलते हैं जीमान इफेक्ट। और इलेक्ट्रिक फील्ड लगाकर एक आदमी ने काम किया तो उसका नाम था स्टॉर्क नाम, तो इसके ने दे दिया स्टॉर्क इफेक्ट। कहने का मतलब ये है कि जब वो स्पेक्ट्रल लाइंस को देख रहे थे तो जब मैग्नेटिक फील्ड लगाया तो उसमें स्प्लिटिंग आई, यानी कि नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस की इंक्रीज़ हो गई, और इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया तो भी उनकी नंबरिंग इंक्रीज़ हो गई। तो इस कंडीशन में जीमान इफेक्ट और स्टॉर्क को इफेक्ट को वो फाइंड आउट नहीं कर पाया। और इसी को एक नंबर और आगे अपन कहें तो अल्ट्रा फाइन स्पेक्ट्रम को वो भी एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि अल्ट्रा फाइन स्पेक्ट्रम क्या चीज़ है और ये कैसे फाइंड आउट होती है। ये स्पेक्ट्रल लाइंस की स्प्लिटिंग को ही बोलते हैं अपन अल्ट्रा फाइन स्प्लिटिंग या अल्ट्रा फाइन स्पेक्ट्रम। छोटी छोटी और ऑन और लाइंस अपने को मिलती है वहाँ पर, तो उसकी ये एक्सप्लेनेशन को ये नहीं कर पाए। यहाँ तक अपन ने और बोर मॉडल और हाइजेनबर्ग, डी ब्रोगली इनकी बात करी। अब अपन धीरे धीरे क्वांटम मैकेनिक्स की तरफ अपन बढ़ते जा रहे हैं, तो वहाँ पर जाके अपन क्वांटम नंबर्स यानी कि एक नए मॉडल की तरफ चलेंगे जहाँ पर हमारे को इलेक्ट्रॉन्स की और एक्चुअल जो मॉडल है वो हमारे को पता लगेगा। तो उसके बारे में अपन नेक्स्ट पार्ट में डिलीट कर डिस्कस करेंगे। ठीक है भाई, यहाँ तक ही रखेंगे आज। ये ड्रॉबैक्स वगैरह याद कर लेना आराम से। जय हिंद।